नमस्कार दोस्तों, नमः शिवाय। Jeevan Jyoti चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज की वीडियो किस विषय पर है पहले ये बताती हूँ। हम पूजा पाठ बहुत करते हैं, अपने धर्म को निभाते हैं और सारे अच्छे कार्य करते हैं, सत्कर्म में भी लिप्त हैं, कोई भी बुरा काम नहीं कर रहे हैं, किसी को दुख नहीं पहुंचा रहे हैं, फिर भी हमें दुख क्यों मिल रहा है? ऐसे प्रश्न मेरे ख्याल से 99% लोगों के मन में चलता होगा। हमने आसपास भी देखा है, लोगों को कहते हुए भी सुना है और कई सारे वीडियो में कमेंट भी ऐसे मैंने देखे हैं कि गुरुजी मैं तो बहुत अच्छा, मैंने एक वीडियो देखा, एक गुरुजी थे तो उन्होंने अच्छे महिलाओं के लिए अच्छे जो कर्म होते हैं, उनके जो धर्म होते हैं, उन्होंने बताया। उसमें तो एक बहन थी तो उन्होंने उस पर कमेंट लिखा था, बहुत ही लंबा चौड़ा कमेंट था कि गुरुजी मैं सब कुछ कर रही हूँ, अपने धर्म पर हूँ, पूजा पाठ करती हूँ, लेकिन फिर भी गरीबी बनी हुई है, मेरे पति शराब पीते हैं और बहुत ही दुख हमारे जीवन में है, ऐसा क्यों है? तो मुझे लगा कि इस पे एक वीडियो बनाना चाहिए। तो दोस्तों, आज मैं समझाती हूँ कि पूजा पाठ हम कर रहे हैं, धर्म कर रहे हैं, फिर भी हमें दुख क्यों मिल रहा है, हमारे जीवन में दुख क्यों है? भगवान की भक्ति करने से तो हमारे सारे दुख कट जाते हैं, ऐसा हम सभी सुनते आए हैं और जानते हैं। तो आइए मैं बताती हूँ बहुत ही सरल शब्दों में कि कैसे, क्यों दुख क्यों मिलते हैं और जो पूजा पाठ हम कर रहे हैं उसका लाभ हमें कब मिलेगा। हमारे पाप जो हमारे किए गए जाने अनजाने में हमसे जो पाप हुए हैं उसका फल हमें कब तक भोगना पड़ता है? क्या वो क्षमा होते हैं, भगवान उसे क्षमा करते हैं या हमें भोगना ही पड़ता है? तो ये सारी बातें आप सरल शब्दों में समझेंगे। तो वीडियो पे यदि आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक और शेयर भी कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में नमः शिवाय जरूर लिखिएगा। आइए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, सबसे पहले मैं ये बताती हूँ कि हमें दुख क्यों मिलता है। सब कुछ हम अच्छा कर रहे हैं, कुछ भी हम बुरा नहीं कर रहे हैं, किसी को नहीं सता रहे हैं, कोई भी बुरा कर्म नहीं कर रहे हैं, जो हमारा धर्म है उसे हम पूरी तरह से निभा रहे हैं, फिर भी हम दुखी क्यों हैं, गरीब क्यों हैं, परेशान क्यों हैं? देखिए दोस्तों, वो तो जो हमें दुख मिल रहा है वो हमारे कर्मों का फल है। जो हमने पिछले जन्म में किए हैं कर्म, उसका फल हमें भोगना ही भोगना है, वो हमें मिलना ही मिलना है। अब कर्म भी कितने प्रकार के होते हैं। कुछ पाप कर्म ऐसे होते हैं जो क्षम्य ही नहीं होते हैं। आप साधारण शब्दों में भी समझिए कि किसी की ऐसी गलतियां होती हैं जिसको कि कभी कोई क्षमा कर ही नहीं सकता, और कोई गलतियां ऐसी होती हैं, अच्छा चलो कुछ दिन बाद वो भूल जाए, चलो कोई बात नहीं, गलती हो गई, कोई बात नहीं, आगे से ऐसा मत करना। और कुछ गलतियां बहुत छोटी होती हैं कि चलो ये भूल हो गई, ऐसे अब नहीं होना चाहिए। तो गलतियां, हमारे जो पाप होते हैं ये भी कई प्रकार के होते हैं।
तो अब भगवान जी क्या करते हैं, ये आप समझिए पहले कि जो हमने घोर अपराध किए हैं उसका फल तो वो हमें मिलना ही मिलना है, उसे भगवान जी भी नहीं काट सकते हैं कि बिना उसका फल भोगे बिना हम मुक्त हो जाएं, नहीं हो सकता ऐसा। तो इसको आप लिख के ले लीजिए कि जो दुख मिल रहा है, जो कष्ट मिल रहा है, वो हमारे कर्मों का फल है, हमारा प्रारब्ध है वो। अब तो ये सवाल आता है कि फिर पूजा पाठ करने से क्या फ़ायदा, जो हम धर्म कर रहे हैं उसका फल हमको क्यों नहीं मिल रहा है। तो अब समझिए इस बात को आप कि जो हम धर्म कर रहे हैं, जो पूजा पाठ कर रहे हैं, जो सत्कर्म कर रहे हैं, तो वो हम संचित कर रहे हैं, जो पुण्य है वो हम कमा रहे हैं। जैसे हम पैसे कमाते हैं तो कुछ पैसे बचा के रखे रहते हैं कि ये मेरे बुरे समय में काम आएगा। ठीक उसी प्रकार दोस्तों जो पाप है और पुण्य है ये हमारी कमाई है। अब हम अगर पाप हमने कमा के रखा है तो वो भी हमें मिलेगा, और जो हमने पुण्य कमा के रखा है उसका भी फल हमें। तो जो ये हम कर रहे हैं सत्कर्म, ये हमारी कमाई है। जब हमारे पाप के जो फल हैं, जो हमारा प्रारब्ध है, जो इसका फल जब पूरा हो जाएगा, हम इसको भोग लेंगे, तब हमें वो पुण्य का जो फल है वो हमें मिलना शुरू हो जाएगा। तो कोई भी माताएं हों, बहनें हों या कोई भी भाई हों, अगर इस प्रकार सोच रहे हैं कि क्या फ़ायदा पूजा पाठ करने से, अच्छे कर्म करने से जब हमें दुख ही मिलना है, नहीं, बहुत फ़ायदा है। अब मैं ये भी बता दूं कि ये पूजा पाठ करने से एक लाभ और क्या है। एक लाभ और है, पूजा पाठ ही नहीं, मैं सत्कर्म की बात कर रही हूँ, सभी धर्मों की बात कर रही हूँ कि जो हमारे धर्म हैं, पुण्य है, दया है, सेवा है, ईमानदारी है, सारे सारे जो धर्म है, सारे जो सत्कर्म है, उनकी बात मैं कर रही हूँ। करने से क्या लाभ होगा? ये करने से होता ये है कि जब हम भगवान की शरण में रहते हैं, सारे अच्छे कर्म करते हैं, भगवान को क्या, भगवान क्या कहते हैं कि आप अच्छे कर्म करो, तो उन्हीं के साथ भगवान भी रहते हैं। तो जो हमारे, मैंने बताया कर्मों के बारे में ना कि कुछ घोर अपराध होते हैं, कुछ क्षम्य होते हैं, कुछ नहीं क्षम्य होते, तो जो हमारे कम पाप होते हैं कि जो क्षमा करने योग्य होते हैं, तो हमारे उस धर्म से, भगवान की शरण में जाने से वो जो कम पाप होते हैं उसका फल हमको नहीं भोगना पड़ता, उसको कहीं ना कहीं भगवान क्षमा कर देते हैं। जैसे हम लोग साधारण उसमें किसी को क्षमा कर देते हैं कि अच्छा चलो छोटी सी गलती हो गई थी, कोई बात नहीं, जाने दो। तो इसी प्रकार भगवान भी उस धर्म को देखते हुए कि ये व्यक्ति पाप भले ही बहुत किया हो, लेकिन आज वो मेरी शरण में है, पूरे धर्म से अपने कर्तव्य को निभा रहा है, सत्कर्म कर रहा है, तो हमारी कुछ पाप कट जाते हैं, उसका फल हमें नहीं भोगना पड़ता है। लेकिन जो हमारे घोर पाप है उसका फल हमें भोगना ही भोगना है। और क्या लाभ होता है सत्कर्म से, पूजा पाठ से? और ये लाभ होता है दोस्तों कि जब हम पूजा पाठ करते हैं, भगवान की शरण में रहते हैं, तो हमें भगवान वो शक्ति देते हैं कि हम बुरे कर्म ना करें। हमें बुरे रास्ते की तरफ जाने से ईश्वर रोकते हैं, भगवान रोकते हैं।
तो दोस्तों, ये बात आप समझ गए होंगे कि पूजा पाठ करने से लाभ क्या है और पूजा पाठ हमें क्यों करना चाहिए, हमें अच्छे कर्म क्यों करना चाहिए। हमें कमाई तो जैसे हम पैसे की कमाई करते हैं तो उसी तरह हमें पुण्य को कमा कर रखना ही चाहिए, क्योंकि हमें इस जन्म में या हमारे बुढ़ापे के समय में या हमें अगले जन्म में वो मिलेगा ही मिलेगा, कहीं नहीं जाने वाला है वो। तो ईश्वर भी ये देखते हैं कि इसने पिछले जन्म में तो बुरा किया ही था, इस जन्म में भी ये बुरा ही कर रहा है, तो बताइए कि हमें कैसे सुख मिल सकता है, नहीं मिल सकता है। और जो भी माताएं बहनें जो भी इस बात से घबरा रहे हैं कि मुझे बहुत दुख मिल रहा है, वो बिल्कुल इस बात से चिंतित ना हो, परेशान ना हो, सिर्फ भगवान की शरण में रहकर और शांत चित्त होकर बिल्कुल धैर्य से अपने दुख को, अपने परेशानियों को काटे, वो दिन भी कट जाता है, सुख का दिन आता ही आता है, यदि हम अच्छे कर्मों में रहते हैं, सत्कर्म में रहते हैं। तो दोस्तों, कभी ये नहीं सोचना चाहिए कि पूजा पाठ करने से क्यों क्या लाभ है, पूजा पाठ करने वाले, अच्छे कर्म करने वाले तो बहुत दुखी रहते हैं। बिल्कुल नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अच्छे कर्म करने वाले बिल्कुल दुखी नहीं रहते हैं, उनका मन हमेशा शांत रहता है, वो अपने आप को भगवान के हवाले कर देते हैं और वो बिल्कुल निश्चिंत हो जाते हैं। ये मान के चलिए, ये मेरा स्वयं का अनुभव है, ऐसा हो ही नहीं सकता कि हम अच्छे कर्म करें और हमें हमारा दुख खत्म ना हो। खत्म होगा, अवश्य ही खत्म होगा, लेकिन हमें जितना मिल रहा है वो हमारे कर्मों का फल है, तो वो हमें भोगने भोगे बिना छुटकारा तो मिलने वाला नहीं है। तो इसलिए उसे धैर्य से अपने दुख के दिन को काटिए, अपने परेशानियों को धैर्य से काटिए, उस परेशानी में भी गलत राह मत चुनिए। सबसे मुख्य बात, सबसे बड़ी बात तो यही है, भगवान यही देखते हैं, जो कहते हैं ना कि ईश्वर हमारी परीक्षा ले रहे हैं, यही परीक्षा है कि इस दुख में भी हम सत्य का मार्ग छोड़ते हैं या हम सत्य के मार्ग पर ही चलते हैं। अगर हमें भूख लगी है तो क्या हम, हमें भोजन नहीं है हमारे पास, तो क्या हम गलत राह से भोजन लेके आते हैं, कमाई करते हैं, या हम इंतज़ार करते हैं कि नहीं, जब भी हम खाएंगे तो सत्य की कमाई, ईमानदारी की कमाई ही खाएंगे। तो दोस्तों, यही भगवान भी देखते हैं और हम साधारण सब शब्दों में बोलें तो हम लोग भी तो यही देखते हैं कि हाँ, कौन सी गलती हमारी क्षमा करने योग्य है, कौन सी नहीं क्षमा करने योग्य है। तो ठीक इसी तरह से तो मुझे लगता है कि बहुत ही सरल शब्दों में आप लोग समझ गए होंगे। कभी ये मन में मत लाइएगा विचार कि अच्छा कर्म कर रहे हैं, धर्म पे हैं, लेकिन फिर भी जो भी बहन का ये कमेंट था, ये देख के मुझे ये वीडियो बनाने का मन हुआ। तो मैं सभी से ये निवेदन करती हूँ कि जो भी हमें दुख है वो हमारे कर्मों का फल है। बिल्कुल निश्चल भाव से, बिल्कुल निश्चिंत होकर भगवान की शरण में रहिए, सत्कर्म करिए और फिर देखिए उसका अच्छा फल तो मिलेगा ही मिलेगा। दोस्तों, वीडियो यदि अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। फिर मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, सत्कर्म करिए। धन्यवाद दोस्तों, नमः शिवाय।